Hello friends, welcome to your own channel Dailystock. तो यहाँ पर Prozone के Q3 के नंबर्स आ चुके हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे कंपनी ने क्वार्टरली और ईयरली बेसिस पे कैसा परफॉर्म किया है और आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में हिट द बेल आइकन। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे रेवेन्यू तो वो क्यू ऑन क्यू बेसिस पे 13% पे गिरा है। मतलब पिछले क्वार्टर से अगर आप कंपेयर करते हो तो 13% कंपनी का जो रेवेन्यू है वो गिरा है और ये 30 करोड़ में आ गया है कंपनी का रेवेन्यू। ओके, अब यहाँ पर कंपनी का रेवेन्यू गिरा है, उस वजह से यहाँ पर कंपनी ने लॉस भी किया है एटी थाउजेंड, एटी थाउजेंड का। ओके, लेकिन जबकि पिछले क्वार्टर में कंपनी को 2 करोड़ का प्रॉफिट था। तो यहाँ पर थोड़ा सा रेवेन्यू गिरा है और कंपनी को यहाँ पर थोड़ा सा लॉस हुआ है जो अस्सी हज़ार का है। अब यहाँ पर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करेंगे तो वो 76% से कंपनी का जो रेवेन्यू है वो इंक्रीज हुआ है। मतलब पिछले दिसंबर के क्वार्टर से अगर आप कंपेयर करते हो तो इस दिसंबर के क्वार्टर में 76% कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है और जबकि पिछले दिसंबर के क्वार्टर में 9 करोड़ का लॉस था और अभी सिर्फ अस्सी हज़ार का लॉस है। तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो अच्छा खासा रेवेन्यू बढ़ा है और लॉस भी यहाँ पर जो लॉस था 9 करोड़ का वो अभी सिर्फ 80,000 का रह गया। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया। और यहाँ पर रहते हुए अगर हम देखें मतलब क्वार्टरली वाइज तो यहाँ पर जो लॉस है वो थोड़ा सा है जो इतना मायने नहीं रख-, रखता और जो फॉल है यहाँ पर क्वार्टरली वाइज तो वो, अ, मतलब पिछले जो स्टार्टिंग के दो क्वार्टर थे उसमें कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया, तो उसके कंपैरिजन में अगर हम देखें तो थोड़ा सा यहाँ पर कंपनी का जो रेवेन्यू है वो गिरा है। तो ओवरऑल देखेंगे तो कंपनी के ठीक ठाक रिजल्ट्स आए हैं। मार्केट प्राइस की बात करेंगे तो फाइव ईयर हाई है 78.40, बट करंटली 29.55 पे ट्रेड कर रहा था और आज ये 0.67% डाउन था। पर जिस तरह से कंपनी के रिजल्ट्स आए हैं तो यहाँ पर ठीक-ठाक रिजल्ट्स आए हैं। तो अगर यहाँ पर आप इन्वेस्ट मतलब अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो लॉन्ग टर्म पर्पस है तो आप इसमें निवेश कर सकते हो, क्योंकि जिस तरह से रेवेन्यू बढ़ा है और लॉस रिड्यूस हुआ है और प्रॉफिटेबल भी थी कंपनी, तो यहाँ पर लॉन्ग टर्म पर्पस से आप निवेश कर सकते हो। शॉर्ट टर्म के लिए अभी आपको थोड़ा रुकना चाहिए और उसके बाद आप इसमें निवेश कर सकते हो। अभी थोड़ा रिस्की रहेगा क्योंकि रिजल्ट आया है एक दो दिन, उसके बाद आप निवेश इसमें कर सकते हो। I hope आपको Prozone के Q3 के नंबर समझ में आ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like and share and subscribe our channel, और अगर आपको डाउट हो कोई भी तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you.